जब भी चेहरे पर पिंपल्स होते हैं तो ख़त्म होते होते एक काला निशान ज़रूर छोड़ जाते हैं, जिसे ठीक कर पाना काफ़ी मुश्किल काम हो जाता है। हमारे चेहरे पर पिंपल्स तो सभी के होते ही हैं, जिसे खुद ब खुद ख़त्म होने में सात से आठ दिन लग जाता है और उसके निशान को हल्का होने में दो से तीन हफ्ते का टाइम लग जाता है। लेकिन गलती से अगर आपने पिंपल्स को निकलते ही दबा देते हो तो फिर वो ख़त्म होने में एक तो बहुत ज़्यादा टाइम लेगा और साथ ही में उसके दाग भी काफ़ी गहरे हो जाते हैं, जिसको ख़त्म होने में महीनों भी लग सकते हैं। इसलिए आपको इस वीडियो में बताएंगे एक ऐसा नुस्खा कि अगर आपके पास पिंपल्स के कैसे भी दाग हैं, उसको आप बहुत ही जल्दी एक से दो दिनों में जो है आप उस दाग को हटा सकते हैं। उसके लिए आपको सिर्फ ज़रूरत होगी चार चीज़ों की, जिसमें पहला आपको यूज़ करना है एलोवेरा जेल का, second vitamin E oil use कर लीजिए या फिर विटामिन ई के कैप्सूल यूज़ कर सकते हैं, तीसरा नींबू का रस और चौथा गुलाब जल। इन चारों को ही इस्तेमाल करके जो है आप आसानी से पिंपल्स के दाग को मिटा सकते हैं। विटामिन ई में सेल रिपेयर और एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है, जिससे कि रिंकल्स को कम करने में काफ़ी मदद मिलता है। अगर आपको विटामिन सूट नहीं करता है या फिर एलर्जी है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। गुलाब जल और नींबू के रस में तो स्किन वाइटनिंग प्रॉपर्टी पाई जाती है, जो कि पिंपल और पिंपल के दाग धब्बों को जल्दी से ठीक करने में मदद करता है। तो वहीं एलोवेरा का भी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और हीलिंग प्रॉपर्टी पाई जाती है। अब इसे बनाने के लिए आपको क्या करना है, आधे चम्मच लेना है एलोवेरा जेल, उसमें विटामिन ई के कैप्सूल्स आपको मिला लेने हैं। उसके बाद उसमें आधा चम्मच नींबू का रस और आधा चम्मच गुलाब जल, ये चारों चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। अब इस मिश्रण आपका जो है पूरी तरीके से तैयार है। इसका इस्तेमाल कैसे करना है, जैसे आप इस्तेमाल करना चाहते हो इस मिश्रण को, उससे पहले आपको अपने चेहरे को किसी भी फेस वॉश से आपको है अच्छी तरीके से साफ करना है। चेहरा साफ हो जाए उसके बाद किसी कॉटन बॉल की सहायता से आपका जो ये मिश्रण है उसको वहाँ पर लगाए जहाँ पर कि पिंपल से दाग धब्बे की प्रॉब्लम आई हुई है और इसे लगाकर 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें। इसके बाद इसे धोकर साफ कर लें। इसे कुछ ही दिन आप इस्तेमाल करेंगे, आपको जो है काफ़ी हद तक आपको फ़र्क महसूस होने लगेगा। तो इस नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल करिए और एक कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको जो है ये वीडियो कैसी लगी।